नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News चैनल। इसी के साथ अब वक्त हो गया है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में आज यूपी की आठ सीटों पर मतदान जारी है। अमरोहा में मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़ और मथुरा में सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक वोट पड़ेंगे। गाजियाबाद के खोड़ा के ज्यादातर युवाओं ने इस बार वोट नहीं दिया है। उन्होंने पानी नहीं तो वोट नहीं की बात कही है। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, हापुड़ के श्री शांति स्वरूप कृषि इंटर कॉलेज में दोपहर के समय लगभग सभी बूथ खाली पड़े थे। वहीं धौलाना में बूथ नंबर दो सौ उनतालीस पर मतदान के लिए मतदाताओं की कतार लगी है। धौलाना में मतदाता बूथ नंबर 235 पर धूप से बचकर पेड़ की छांव में लाइन लगाकर खड़े दिखाई दिए। बसपा प्रत्याशी नंदकिशोर पुणीर भी धौलाना में मतदान केंद्र पर पहुंचे। इसके अलावा धौलाना के पेठ चपुदरा में बूथ नंबर दो सौ तिरासी मशीन बंद होने के कारण मतदाता वापस घर लौट गए। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, बागपत लोकसभा सीट की मोदीनगर विधानसभा में एक बजे तक छत्तीस दशमलव पच्चीस प्रतिशत मतदान हुआ। नगरीय और देहात की मिश्रित आबादी वाली विधानसभा में त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। यहाँ एनडीए से रालोद और सिंबल पर डॉक्टर राजकुमार सागवान, इंडिया गठबंधन से सपा के सिंबल पर अमरपाल शर्मा और बसपा के प्रवीण बैंसला के बीच मुख्य मुकाबला है। मतदान में महंगाई, बेरोजगारी, सुरक्षा के अलावा जातिवाद भी मुद्दा बना हुआ है। इसमें भाजपा और रालोद नेताओं की धड़कनें बढ़ी हुई है। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, बुनकर कॉलोनी के मैदान नाटीमली में अपना दल कमेरावादी की विधायक डॉक्टर पल्लवी पटेल सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव का नाम लिए बगैर उन पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि अगर हिम्मत है तो बनारस आकर चुनाव लड़े, हम समर्थन देंगे। कन्नौज का रुख क्यों कर रहे हैं? हिम्मत होती तो खुद सामने उतरते, भाजपा के पुराने कार्यकर्ता को ना उतारते। डॉक्टर पल्लवी पटेल ने कहा कि हमारी क्या गलती थी, राज्यसभा की तीन सीटें थी। हमने कहा था कि पिछड़ा दलित और मुसलमान प्रत्याशी क्यों नहीं हो सकते। उन्हें पिछड़े दलित और मुसलमान का सौ प्रतिशत वोट चाहिए, लेकिन उनका सम्मान नहीं चाहिए। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, अमरोहा के मंडी धनोरा के कन्या जूनियर हाई स्कूल के बूथ पर मतदान को लेकर भाजपाइयों ने जमकर हंगामा किया। भाजपा कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया कि बनारस से ड्यूटी पर आए दरोगा मिश्रा मतदाता को बेवजह तंग कर रहे हैं। इससे गुस्साए कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी कर हंगामा काटा। उन्होंने एक बूथ पर कुछ देर के लिए मतदान रोक दिया। मौके पर एसडीएम भारी पुलिस फोर्स के साथ पहुंची और मतदान शुरू कराया। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल। नमस्कार।